नमस्ते, me time, my kitchen my life में आपका स्वागत है। मी टाइम यानी ढेर सारी क्रिएटिविटी। इसमें है कुछ रेसिपीज़, कुछ डीआईवाई आइडियाज़ और कुछ नया। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मैंने ट्रेडिशनल charpai कैसे बनवाई है और उसको किस तरह मैंने असेंबल किया और किस तरह उसकी पट्टी भरी, वो सब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले इसके चार वुडन के लेग जो है ढाई फीट के और उसकी चार वुडन पट्टियाँ हैं। उसमें से दो छः फुट की है और दो तीन फुट की है। ये हमने कारपेंटर से बनवाया है और उसके ऊपर वार्निश स्प्रे किया है। इसको हमने असेंबल किया और फिर उसमें हमने ये कॉटन पट्टी भरी। ये पलंग के लेग में इस तरह के होल आते हैं और फिर इसमें हमने ये वुडन पट्टियाँ फिट कर ली है। इसके लेग और पट्टियों पे हमने नंबर लिख दिए थे, जिससे कि हमें डिसअसेंबल करके रीअसेंबल करना हो तो हमें इजी रहता है। ये वुडन पलंग की खासियत यही है कि ये फोल्डिंग है, इसीलिए हम इसे अलग करके फिर इसे छोटी जगह में भी स्टोर कर सकते हैं। चलिए अब मैं इसमें पट्टी किस तरह भरी वो दिखाती हूँ। पट्टी को पलंग के एक कॉर्नर पे इस तरह बांध लिया। ये पलंग भरने में दो पर्सन की ज़रूरत पड़ती है, तो मेरे हस्बैंड ने इसमें मेरी हेल्प की है। ये पट्टी छः मीटर की है और सबसे पहले हमने लंबी साइड भरी है। तो एक साइड से हमने दूसरी साइड इस तरह पट्टी को पहले ऊपर और फिर नीचे पास किया है। इस तरह हमने नाइन लाइन बनाई है। इसमें हमने थोड़ी थोड़ी गैप रखी है। पट्टी को दूसरी साइड भरने से पहले हमने ये पट्टी को खींच के टाइट कर लिया था और फिर हमने ये पट्टी को पहले नीचे से एक कॉर्नर पे पास कर लिया और फिर वुडन पट्टी पे हमने एक राउंड लगा दिया और फिर हमने इस तरह इसको एक एक करके पास कर लिया और इस तरह हमने एक एक पट्टी को स्किप करके सिर्फ ऊपर वाली लाइन में इस तरह पास कर लिया है। और फिर इसको दूसरी साइड से वुडन पट्टी के नीचे से पास करके दो पट्टियों के बीच से हमने दूसरी साइड इसको पास कर लिया।
यानी कि ये ऊपर और नीचे वाली पट्टी के बीच में जो गैप है उसमें से डायरेक्ट दूसरी साइड इसे पास कर लेना है और फिर उसे नीचे से इस तरह ऊपर लाना है। फिर हमें पहले वाली लाइन से अपोजिट दूसरी लाइन हमें एक एक पट्टी स्किप करके भरनी है। ये पट्टियाँ इसी तरह पूरी हमने पलंग में भर ली, फिर हमने इसको टाइट किया था। ये पलंग में हमने इस तरह की चेक्स बनाई है। आप चाहो तो इसे क्रॉस में भी चेक्स बनाकर भर सकते हो या फिर इसमें डोरी भी भर सकते हो। मैंने पहले के एक वीडियो में मेटल की छोटी सी charpai शेयर की थी। वो charpai में मैंने डोरी भरी थी, तो उसी तरह इसमें भी आप डोरी भर सकते हो। आप अलग-अलग डिज़ाइन भी बनाकर भर सकते हो। ये पलंग हमने नीम की लकड़ी से बनवाया है। आप चाहो तो इसे साग या फिर शीशम या कोई और लकड़ी से भी बनवा सकते हो। ये पलंग इतना इजी कैरिंग है कि हम इसे टेरेस पे या फिर आंगन में या फिर घर में कहीं पे भी बिछा सकते हैं। अब हमने ये पूरा पलंग इस तरह भर लिया है और फिर लास्ट में हमने हल्की सी नोट लगाई। हमने जहाँ से पलंग भरने की शुरुआत की थी वहाँ से हमने उसी सीक्वेंस में सभी पट्टियों को खींचकर टाइट कर लिया। ये पलंग में पट्टियों को थोड़े-थोड़े टाइम के बाद टाइट करना पड़ता है। ये पट्टियों को हम थोड़े-थोड़े टाइम के बाद इजीली निकाल के धोकर फिर से इसे भर सकते हैं। बाय the way, ये charpai पे सोना हेल्थ वाइज भी बहुत अच्छा रहता है। और ये पलंग में हम बिना गद्दा बिछाए भी आराम से सो सकते हैं। It's so comfortable. गाँव में तो ये मोस्टली हर घर में होते ही है। और ये पलंग के दूसरे यूजेस है। इसके ऊपर हम पापड़, पापड़ी, वेफर्स वगैरह धूप में सुखा भी सकते हैं। ये पट्टियों को टाइट करने के बाद इसमें इस तरह टाइट नोट लगा दी।
डबल नोट लगाई है जिससे कि ये खुल ना जाए। और ये पलंग तैयार हो गई है। ये पलंग इजीली मूवेबल है तो जब काम ना हो तो हम इस तरह इसको खड़ी भी रख सकते हैं। और पीछे से ये इस तरह दिखती है। और ये पलंग बहुत ही कम खर्चे में बन जाती है। Thank you for watching. Take care.